हेलो गाइस, सो चलिए एक प्रॉब्लम लेकर इसको और अच्छे से समझते हैं, और एंड एंड और और एंड को अच्छे से समझते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन है कि if I need to select, I need to select those students whose I D starts starts from thirteen to fifteen। अब सॉरी थर्टीन टू फिफ्टीन तो आ, थी नहीं हमारी कोई आईडी, हम ले लेते हैं टू से लेकर फोर तक, ठीक है, टू से लेकर टू टू फोर ले लेते हैं, ठीक है। तो <clears throat> उसके लिए करके देखते हैं। तो सबसे पहली चीज और डालकर हम कर सकते हैं वो है कि सेलेक्ट, उनका डेटा तो सारा चाहिए हमें। सेलेक्ट, एक बार आप एक काम कीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से करने की कोशिश कीजिए, ठीक है, फिर आंसर आप यहां से देखें देखने की कोशिश कीजिएगा। So from student S T U D N T student where I D equal to two और I D equal to three और I D equal to four, ठीक है। तो ये किया, टू थ्री फोर वाला डेटा आ गया। एक तरीका तो ये है। दूसरा क्या हो सकता है कि मैं ये भी कर सकता हूं, <clears throat> इससे तो टू से तो बड़ा है, टू या टू से तो बड़ा है, और सॉरी एंड आईडी तुम्हारी फोर या फोर से छोटी है, उस केस में आरिस, खुशी और विक्रम तीनों के नाम आ गए अपने पास में, ठीक है। तो दोनों सेम है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। या तो मैं इस तरीके से और वाले मेथड से कर सकता हूं या एंड वाले तरीके से भी कर सकता हूं। अच्छा, एक और इसके अंदर ऑपरेटर है, यही बता देता हूं मैं, बिटवीन करके भी एक ऑपरेटर है। सो, मैं इस, इसके बारे में थोड़ा सा और डिस्क्राइब कर देता हूं। पहले तो बिटवीन भी सेम ऐसे ही काम करता है। मान लीजिए कि मैंने बिटवीन रखा, बिटवीन जो ऑपरेटर है अपना वो कैसे काम करता है कि <clears throat> हम जो है ट्वेल्व से लेकर फिफ्टीन तक है और ट्वेल्व और फिफ्टीन दोनों को इंक्लूड करना चाहते हैं, ठीक है। तो हम कुछ नहीं करेंगे, जहां आईडी डालेंगे बिटवीन लिखकर बिटवीन ट्वेल्व एंड फिफ्टीन, जो ट्वेल्व और फिफ्टीन के बिटवीन है वो including twelve and fifteen. Sorry guys, यहां पर ट्वेल्व और फिफ्टीन करके कुछ है नहीं, तो मैं एक कर देता हूं टू और फाइव कर देता हूं, टू एंड फाइव, ठीक है। सो देखते हैं कैसे काम करता है। सेलेक्ट फ्रॉम टेबल का नाम क्या है, स्टूडेंट, ठीक है। वेयर कंडीशन लगाना है, कंडीशन के आगे हम ये ऑपरेटर्स यूज कर रहे हैं, तो कंडीशन के आगे क्या है, आईडी क्या होना चाहिए, between twelve and sorry two and five. So two से लेकर फाइव तक सारे आ जाएंगे अपने पास में। लेकिन इसका एक घाटा भी है गाइस, यहाँ पर इंक्लूडिंग टू और फाइव आ रहा है, यहाँ पर ये जो है लेस देन और इक्वल टू है, यहाँ पर एक्सक्लूडिंग कर सकते हैं, जो कि हम बिटवीन के साथ में नहीं कर सकते। तो देखिए अगर सिर्फ हमें टू से लेकर फाइव तक के बीच के चाहिए, सिर्फ बीच के चाहिए, तो हम क्या करेंगे, तो ये देखिए थ्री और फोर आ गया हमारे पास में। So hope you have understood it. अब अगला है हमारे पास में in operator, in function sorry. So Python के अंदर जैसे इन होता है, यहाँ पर भी इन है हमारे पास में, तो वो कैसे काम करता है देखते हैं। सो, इन एक फंक्शन है जिसके अंदर हमें पैरामीटर पास करना पड़ता है टाइप ऑफ कॉलम। टाइप से मेरा मतलब है उसका नाम, नेम ऑफ कॉलम, ठीक है, कॉलम का नेम। ये एक एक तरीके से फंक्शन है अपने पास में। So it is used to search entry, it is used to search entry, ठीक है। अगर हमें कोई एंट्री सर्च करनी है इसके अंदर तो हम कैसे करेंगे, तो <clears throat> मान लीजिए सेलेक्ट, हमें सेकंड वाला निकालना है सिर्फ, from student S T U D N T student I D in in लगाया मैंने फंक्शन और मैंने लिख दिया टू थ्री और फोर, मैंने मल्टीपल ये डाल दिए, ठीक है। सॉरी ये गलत हो गया मेरा, फोर, अच्छा क्या गलत दिखा रहा है, ये कह रहा है कि you have an error in your S Q L, check the manual that the correspond to the MySQL server version. मैंने यहाँ किया है आईडी को इन गलत डाल दिया मैंने, है ना। एक बार रुकिए, यहाँ पर मेरे को डालना है इन, फिर से यही गलती दे रहा है मेरे को, कह रहा है इन में गड़बड़। तो एक सेकंड रुकिएगा, इसमें इसको फिर से चला के देखता हूँ। सेलेक्ट, एक्चुअली ये अलग अलग जो सॉफ्टवेयर है उनके अंदर अलग अलग कमांड होते हैं, तो एक सॉफ्टवेयर दूसरे को सपोर्ट नहीं करता है, दूसरे कमांड्स को सपोर्ट नहीं करता है। वेयर आईडी, अच्छा मैंने यहाँ पर वेयर नहीं डाला था, सॉरी, ऊपर मैंने वेयर नहीं डाला था। तो देखिए गाइस ऐसे गलतियां हो जाती हैं, तो आप इन सब चीजों का ध्यान रखिए, ठीक है। तो टू और थ्री वाले जो हैं हमारे पास में यहाँ से निकल के आ जाएंगे। तो टू और इस तरीके से इनकी मदद से भी हम वो जो बीच के हैं उनको निकाल सकते हैं। केवल इंडी आ, कोई किसी पर्टिकुलर उसको निकालना है, मल्टीपल को निकालना है तो हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। So hope you have understood. अब एक और क्वेश्चन है कि if you want to retrieve, हमें रिट्रीव करना है स्टार्टिंग थ्री को। मान लीजिए स्टार्टिंग टॉप टॉप टेन या टॉप टू को मेरे को रिट्रीव करना है, ठीक है। तो वो कैसे करूंगा मैं? मेरे को सिर्फ टेबल से क्या निकालना है, टॉप टू निकालना है, स्टार्टिंग टॉप टू या टॉप थ्री निकाल सकता हूं। तो उसके लिए मेरा है लिमिट, लिमिट ऑपरेटर उसके लिए यूज हो रहा है। तो उसमें क्या होगा, it is used to get the top most top most elements elements from the table table अपनों को बताना पड़ेगा कि कितने चाहिए अपनों को, ठीक है। तो सेलेक्ट कमांड है इसका, select star from student, okay. Limit देनी पड़ेगी आपको। अब आपको लिमिट दे रहा हूं मैं, लिमिट दे रहा हूं, सपोज मेरे को स्टार्टिंग टू ही चाहिए तो मैं दो दे सकता हूं यहाँ पर, तीन चाहिए तो तीन, ठीक है। तो इस तरीके से मैं लिमिट को यहां पर कंडीशन लगाने की जरूरत नहीं है। So select all columns from student where where लगाने की जरूरत नहीं है, लिमिट टू, that's it, हो गया। अगर मैं लिमिट थ्री करूंगा तो स्टार्टिंग थ्री आ जाएंगे, अगर लिमिट फोर करूंगा तो स्टार्टिंग फोर आ जाएंगे। That's it, that's it, बस इतना ही करना है। अब मान लीजिए कि आपको ये करना है, if we want to leave starting elements and we want to retrieve top most entries, हमें uh, पहले स्टार्टिंग के जो भी हैं उनको छोड़ना है, ठीक है, स्टार्टिंग के दो छोड़कर और फिर जो टॉप मोस्ट है उसको रिट्रीव करना है, ठीक है। मेरे को क्या करना है कि ये चेतन और आरिस को छोड़ देता हूँ, फिर टॉप कौन है उसको निकालता हूँ। मान लीजिए कि किसी तरीके से इन दो स्टूडेंट्स को रेस्टिकेट कर दिया कॉलेज से, चेतन और आरिस को, तो फिर बाद में टॉपर कौन है उसको मेरे को चाहिए। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यही सेम, यहां तक तो सेम होगा, लिमिट मेरे को आ, मतलब पहला बंदा चाहिए, इन दोनों के बाद में फर्स्ट पे कौन है, तो ऑफसेट यहाँ पर यूज होता है, ऑफसेट कीवर्ड हम यूज करेंगे। और कितने जनों को ऑफसेट कर रहे हैं हम, दो को, ठीक है, चेतन और आरिस को करना है तो दो को हमें ऑफसेट करके हमने वो निकाल लिया। तो कौन है उसके बाद में, Khushi. So this is very simple.
अब अगला है, suppose if we want to retrieve our table in either ascending order or descending order। अब मान लीजिए कि हमें असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें चाहिए, या तो असेंडिंग ऑर्डर में चाहिए हमें, असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर ऑर्डर में मेरे को चाहिए टेबल, तो कैसे करूंगा? तो उसके लिए सिंपल सा हमारे पास में कमांड है, सेलेक्ट फ्रॉम स्टूडेंट और ऑर्डर, ये कीवर्ड याद रखना है, ऑर्डर बाय आईडी, ये किसके लिए है? असेंडिंग ऑर्डर के लिए, ठीक है। अगर मैं इसके आगे लिख दूं, अगर मैं इसके आगे लिख दूं D E S C, I D के आगे डी ई एस सी लिख दूंगा तो वो डिसेंडिंग ऑर्डर हो जाएगा। अगर कुछ नहीं है तो बाय डिफॉल्ट वो असेंडिंग है, ठीक है, order by I D. So I hope you have understood. मैं इसको करके दिखा देता हूँ। Select star from student student order by I D, तो ये करूंगा तो ये ऑर्डर बाय आईडी आ गई। अगर मैं डिसेंडिंग ऑर्डर में कर दूं तो कुछ नहीं करना, इसके पीछे डी सी कर देना है, ठीक है, तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर में आ गया five four three two one. So I hope you have cleared up to here. Thank you.